Hello friends, welcome back with new video. मेरा नाम है उत्कर्ष। दोस्तों, हाल ही में मैंने एक Telegram पे ग्रुप बनाया है उत्कर्ष फाइनेंस कम्युनिटी। उसमें कई सारे मेंबर्स अभी ज्वाइन हो चुके हैं। अगर आपने अभी ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप उस पर से क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। तो वहाँ पे कई सारे लोगों के क्वेश्चंस आते रहते हैं, लोगों की क्वेरी सॉल्व होती रहती हैं। साथ ही साथ कभी-कभी हम लोग कुछ Stocks के ऊपर भी डिस्कशन करते हैं। दोस्तों, आज एक क्वेश्चन आ रहा था कि Stocks में SIP कैसे करते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम लोग इसी टॉपिक के ऊपर बात करेंगे कि Stocks में SIP कैसे करते हैं और इसके क्या-क्या फायदे हो सकते हैं। साथ ही साथ मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे मैंने भी Stocks में SIP के तौर पे इन्वेस्टमेंट की है। और दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा ताकि यूट्यूब की एल्गोरिदम्स इस वीडियो को और भी लोगों तक पहुंचा सके। और चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर दबाइएगा ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहें। So guys, without wasting the time, let's get started. So दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि हम जानने वाले हैं कि Stocks में SIP कैसे करते हैं। तो इसमें जो एक वर्ड है ना SIP, सबसे पहले आपको उसका मीनिंग पता होना चाहिए। SIP का मीनिंग होता है सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लान। इसका मतलब यह है कि एक ऐसा इन्वेस्टमेंट प्लान जिसमें आप एक सिस्टम और डिसिप्लिन में लगातार इन्वेस्टमेंट करते रहें। मान लीजिए जनवरी मंथ में आपने ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज अर्न किए, उसका आपने फिफ्टी परसेंट अमाउंट इन्वेस्टमेंट के लिए अलग रख लिया, तो वो फिफ्टी परसेंट अमाउंट आपको उस मंथ में इन्वेस्ट करना है, यानी कि जनवरी मंथ में। यही प्रिंसिपल आपको अगले मंथ भी फॉलो करना है। अगर आप अगले मंथ में फरवरी के मंथ में भी ट्वेंटी थाउजेंड फिर अर्न करते हैं तो इसका फिफ्टी परसेंट यानी कि टेन थाउजेंड आप इन्वेस्टमेंट करेंगे। सो एक ऐसा इन्वेस्टमेंट प्लान जिसमें आप देखिए कि कैसे हम टेन थाउजेंड रुपीज जनवरी में भी इन्वेस्ट कर रहे थे, फरवरी में भी इन्वेस्ट कर रहे थे, मार्च में भी इन्वेस्टमेंट कर रहे थे। तो लगातार जब हम पर मंथ ऐसे इन्वेस्टमेंट करते रहते हैं अपनी लाइफ में, तो आगे चल के जब हमारी रिटायरमेंट की एज होती है तो एक अच्छा खासा कॉर्पस हमारे पास क्रिएट हो जाता है ताकि हम अपने ड्रीम्स को पूरा कर सकें। सो कुल मिला के SIP इसी तरीके से काम करती है। अब अगर बात करें कि Stocks में SIP कैसे कर सकते हैं, तो Stocks में SIP करने के आपके पास दो तरीके हैं। सबसे पहला है कि आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करिए और दूसरा है कि आप डायरेक्ट Stocks में इन्वेस्टमेंट करिए। म्यूचुअल फंड में SIP के बारे में हो सकता है बहुत से लोग जानते हो, क्योंकि वहां पर आपको SIP और लमसम ये दोनों ही प्लान सामने ही दिख जाते हैं। वहां पर आपको कुछ एक्स्ट्रा से कोई चीज सोचनी नहीं पड़ती है। वहां पर आप SIP अगर करते हैं तो सेट कर देते हैं कि आपको five hundred rupees per month invest करना है, और अगर आप ऑटो पे ऑन कर देंगे तो ऑटोमेटिकली आपके बैंक अकाउंट से five hundred rupees per month cut कर लिए जाएंगे और उस पर्टिकुलर फंड के अंदर इन्वेस्ट कर दिया जाता है। इस तरीके की SIP के बारे में बहुत से लोग जानते हैं। Stocks में SIP किस तरीके से करनी है उसके बारे में हम बात करते हैं। तो दोस्तों, Stocks में SIP करने का मतलब यह होता है कि आपने एक पर्टिकुलर स्टॉक चूज कर लिया जिसके फंडामेंटल्स आपने पहले से पढ़ रखे हैं। आपको पता है कि आने वाले टेन इयर्स में, आने वाले ट्वेंटी इयर्स में यह कंपनी हमेशा साल दर साल एक अच्छी ग्रोथ दिखाने वाली है और इसका शेयर प्राइस एक अच्छे रेट से बढ़ने वाला है। तो आप क्या करते हो कि उस स्टॉक के अंदर पर मंथ बाय करते रहते हो। तो दोस्तों, ऐसा हम लोग करते क्यों हैं, इसको समझने के लिए आपको एक पर्टिकुलर स्टॉक लेना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल, हमने TCS ले लिया।
टीसीएस की करंट मार्केट प्राइस चल रही है थ्री थाउजेंड थ्री हंड्रेड एटी रुपीज। तो दोस्तों इस स्टॉक की अगर बात करें तो काफी अच्छा स्टॉक है, आईटी सर्विसेज में काम करता है। और आईटी की अगर बात करें, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की अगर आप बात कर रहे हैं तो एक काफी प्रॉमिसिंग सेक्टर है, काफी ज्यादा ग्रोथ वाला सेक्टर है, जो कंसिस्टेंट इसमें ग्रोथ है वो लगातार होनी है। और टीसीएस के प्रॉफिट्स की बात करें तो टीसीएस के प्रॉफिट्स भी लगातार ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ग्रो होते रहते हैं। साथ ही साथ पिछले 10 सालों का जो इसका सीएजीआर है वो भी 19 टू 20% का है। तो दोस्तों हमको पता है कि इस स्टॉक में हमारा पैसा भी सेफ रहेगा और लगातार साल दर साल हमारा पैसा बढ़ता भी रहेगा। तो ये स्टॉक हमारे लिए अच्छा है कि इसमें हम लोग SIP के तौर पे इन्वेस्टमेंट करते रहे, यानी कि सिस्टमेटिक तौर पे इन्वेस्टमेंट करते रहे। एग्जाम्पल के लिए कोई आदमी अगर दस हजार रुपए महीने का कमाता है और उसने चार हजार रुपए हर महीने का प्लान कर रखा है कि वो इन्वेस्ट करेगा स्टॉक मार्केट में, लेकिन उसको पता है कि ये उसने बहुत ही मेहनत से कमाया पैसा है, तो किसी ऐसे ही स्टॉक में डालेगा जो उसके लिए सेफ हो और प्रॉमिसिंग भी हो, यानी कि एक अच्छा खासा ग्रोथ लगातार देता रहे। उस लिहाज से वो टीसीएस को चूज कर लेता है जिसकी प्राइस है तीन हजार तीन सौ अस्सी रुपए। वो हर महीने चार हजार रुपए बचाने की सोच रहा था और तीन हजार का तो यह पर्टिकुलर शेयर ही है, तो काफी कम शेयर उसे मिलेंगे। तो दोस्तों SIP के केस में किसी को भी गिनती से मतलब नहीं होना चाहिए। अब वो आदमी करेगा क्या कि पहले मंथ में एक शेयर बाय कर लेगा तीन हजार तीन सौ अस्सी रुपए पे करके, अगले महीने मान लीजिए वो शेयर पैंतीस सौ रुपए पे है तो अगले महीने वो फिर बाय कर लेगा चार हजार में से, बचा हुआ अमाउंट अभी सेफ रखा रहेगा। इसके बाद थर्ड मंथ में फिर वो उसी स्टॉक को बाय करेगा, अगर उसका प्राइस सैंतीस सौ रुपये हो गया होगा तब भी वो उसे बाय करेगा, क्योंकि उसे पता है कि वह स्टॉक अच्छा है और आने वाले टाइम पे ग्रो होने वाला है। तो ओवरऑल उसके थ्री मंथ के बाद क्वांटिटी तो उसकी बढ़ गई ना। तो आप देखिए किसी पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर आप SIP करते हैं तो अपने मन में एक ऐसा प्लान बना लेते हैं कि आपको इन इन स्टॉक्स में पर मंथ इन्वेस्टमेंट करनी ही है। इस तरीके की इन्वेस्टमेंट मैंने भी अपनी लाइफ में करी है और मैं करता रहूंगा। इसका मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूं। देखिए दोस्तों, यह मेरा ग्रो का डैशबोर्ड है। इसमें मैंने कुछ स्टॉक्स में SIP के तौर पर इन्वेस्टमेंट करी है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको लेके चलता हूँ टीसीएस पे। मुझे पता था टीसीएस काफी अच्छा स्टॉक है तो इसमें मैं लगातार इन्वेस्टमेंट करता रहता हूँ। यहाँ पे अपना मैं क्लिक करके दिखाता हूँ कि किस तरीके से किन किन डेट को मैंने इन्वेस्टमेंट करी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं होल्डिंग ट्रांजेक्शन में यहाँ क्लियर दिखेगा आपको कि एक फरवरी को पहले मैंने इसमें तीन शेयर लिए थे 3095 की डेट से, तो तब टोटल वैल्यू मैंने इन्वेस्ट करी nine thousand two hundred and eighty five rupees. इसके बाद मैं इसमें क्वांटिटी और इंक्रीज करना चाह रहा था, लेकिन फरवरी के मंथ में तो मेरे पास पैसे नहीं थे, तो मैंने क्या किया, मार्च के मंथ में इसमें इन्वेस्टमेंट की। तो देखिए अब 2 मार्च को मैंने फिर से इसमें बाय किए दो शेयर 3003 की रेट से, तो टोटल इन्वेस्टमेंट मेरी 6006 रुपीज उस दिन हुई थी। इसके बाद मैंने फिर इसमें एक शेयर और बाय किया है 20 मई को 3068 की रेट से, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो टोटल इन्वेस्टमेंट जो मेरी आज तक अभी तक हो चुकी है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इन्वेस्टेड वैल्यू 18,359 रुपीज। क्या मैं इसे अभी सेल करने वाला हूँ? बिल्कुल भी नहीं। जैसा कि म्यूचुअल फंड में आपको पता है कि म्यूचुअल फंड्स आपको लॉन्ग टर्म में रिटर्न देते हैं, तो लगातार हम उसमें SIP यानी कि लगातार हर मंथ इन्वेस्टमेंट करते ही रहते हैं। यहाँ पे stocks में ऑटो पे का मीडियम तो है नहीं, तो आपको अपने अंदर एक डिसिप्लिन बनाना है कि आपको लगातार वहां पे इन्वेस्टमेंट करते रहनी है। तो यहाँ पर मैंने एक फरवरी को पहले टीसीएस का शेयर बाय किया, फिर दो मार्च को भी बाय किया, फिर बीस मई को फिर बाय किया एंड मोस्ट प्रोबेबली अगले मंथ में मैं और इसमें बाय करूंगा, ताकि ओवरऑल जो इन्वेस्टमेंट है उसकी वैल्यू भी और बढ़ती चली जाए और नंबर ऑफ शेयर्स मेरे पास ज़्यादा हो जाए, ताकि फ्यूचर में कभी अगर स्टॉक स्प्लिट होता है, स्टॉक बोनस देता है और जो डिविडेंड देते रहते हैं, कंपनी जो डिविडेंड देती रहती है उसकी भी क्वांटिटी मेरे पास ज़्यादा होती रहे। साथ ही साथ जब मैं लॉन्ग टर्म में यानी कि टेन ईयर्स या फिर फिफ्टीन ईयर्स के बाद अगर इन शेयर्स को सेल करने जाऊंगा तो ओवरऑल इस शेयर पे मुझे काफी अच्छा खासा रिटर्न मिल रहा होगा। इसी तरीके से कुछ और शेयर है जिनमें मैंने SIP के तौर पे इन्वेस्टमेंट करी है लगातार। यहाँ पे आप देख सकते हैं एशियन पेंट्स, एशियन पेंट्स भी काफी अच्छा स्टॉक है, इसमें भी आपको लगातार अच्छा सीएजीआर मिलता रहता है। अगर इसको मैं खोलूं, यहाँ पर आप देख सकते हैं इन्वेस्टेड वैल्यू मेरी thirteen thousand one hundred eight rupees इसमें भी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं पहले मैंने चार फरवरी को इसमें तीन शेयर बाय किए हैं, उसके बाद फोर्टीन जून को दो शेयर इसमें मैंने और बाय किए हैं। तो इस तरीके से मैं किसी भी स्टॉक के अंदर SIP करता हूं, यानी कि एक सिस्टम के थ्रू इन्वेस्टमेंट लगातार कुछ कुछ टाइम पे करता रहता हूं ताकि शेयर्स की क्वांटिटी बढ़ जाए। क्यों मैं उसमें क्वांटिटी बढ़ाना चाहता हूं? क्योंकि मुझे पता है कि वो स्टॉक आने वाले टाइम पे बहुत अच्छा रिटर्न देने वाला है और पिछले कई सालों से अच्छा रिटर्न देता आया है। यहाँ पर आपको कुछ डाउट हो सकते हैं कि हमारी एवरेज प्राइस यार चेंज हो जाती है। फॉर एग्जाम्पल के लिए अगर मैं एशियन पेंट्स की बात करूं तो देखिए दोस्तों, चार फरवरी को जब मैंने इसमें बाय किए तीन शेयर, तब मेरी एवरेज प्राइस दो हज़ार चार सौ छह रुपये थी। तो यहाँ पर जो ये एवरेज प्राइस दो हज़ार छह सौ इक्कीस है, यह एवरेज प्राइस चौदह जून से पहले दो हज़ार चार सौ छह ही रुपए थी। लेकिन चौदह जून को जब मैंने इसमें इन्वेस्टमेंट की तब इसका शेयर प्राइस था दो हज़ार नौ सौ चौवालीस रुपए। यहाँ पर शेयर प्राइस काफी ज्यादा हाई था, इस वजह से जो मेरी एवरेज प्राइस थी वो भी बढ़ जाएगी। पहले एवरेज प्राइस थी मेरी दो हज़ार चार सौ छह, अभी एवरेज प्राइस बढ़ के दो हज़ार छह सौ इक्कीस रुपए हो चुकी है। एवरेज प्राइस का जो पूरा फंडा है वो मैंने एक वीडियो में बताया है, आई बटन पे क्लिक करके आप वो वीडियो देख सकते हैं। बट दोस्तों समझिए, यहाँ पर भले ही एवरेज प्राइस बढ़ गई है, उससे मुझे कोई मतलब नहीं है, क्योंकि मुझे पता है कि यह स्टॉक आने वाले टाइम पे और ज्यादा ग्रो हो सकता है और ज्यादा इस स्टॉक के अंदर पोटेंशियल है। तो जितनी ज्यादा क्वांटिटी आप उसकी एक्यूमुलेट करते रहेंगे पर मंथ बेसिस पे या फिर दो दो महीने पे, जब भी आपको सुटेबल लगे आप उसमें खरीदते रहेंगे उस पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर, तो आपको लॉन्ग टर्म में जब आपके पास एक अच्छी खासी क्वांटिटी हो जाएगी तो आपको बहुत अच्छे रिटर्न्स दिखना शुरू हो जाएंगे। बट दोस्तों जब आप SIP कर रहे होते हैं तो मान लीजिए किसी मंथ में आपने बाय किया, यानी कि जनवरी में बाय किया और फरवरी में वो शेयर पाँच सौ रुपए नीचे गिर चुका है, तब अगर आप उसमें बाय करेंगे तो उससे क्या होगा कि आपकी एवरेज प्राइस तो और नीचे आ जाएगी, जो कि आपके लिए बहुत बेटर है। तो दोस्तों आपकी नज़र में भी कुछ ऐसे stocks हैं जिनमें आने वाले टाइम पे एक अच्छा खासा पोटेंशियल आपको दिखता है कि उसकी शेयर प्राइस एक अच्छे लेवल तक ग्रो हो सकती है, तो आपको उसके अंदर पर मंथ बेसिस पे या फिर दो दो महीने पे जब भी आप एक रूटीन बना लीजिए तो आप उसके अंदर उसमें बाय कर सकते हैं और उसकी क्वांटिटीज एक्यूमुलेट कर सकते हैं, यानी कि क्वांटिटीज बढ़ाते रहिए बढ़ाते रहिए जब तक आप उसमें बढ़ाना चाह रहे हैं। इससे ओवरऑल लॉन्ग टर्म में आप ही को बहुत अच्छा फायदा होता है। सो दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो के रिगार्डिंग आपका कोई भी सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में मुझसे जरूर पूछिएगा, आपको उसका रिप्लाई जरूर मिलेगा। मिलेंगे अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।